हेलो, गुड मॉनिंग दोस्तों, 15 एक्टूबर 2018 की फिलिम्स अब्लिक्र सीरीज में आपका स्वागत है आज का जो पहला आर्टिकल आए है, वो एह है UNHR से को लेकिन United Nation Human Rights Council के बारे में, कंटेक्स्ट का है, वो हम देखेंगे इसके साथ इसके बारे में जानेंगे कि United Nation Human Rights Council क्या है, किस तरीकी से काम है, वो करती है देखो, United Nation Human Rights Council है, वो एक UN की बोड़ी है, तो यह हमें पता है कि UN नाम लग रहा तो वो बिशली United Nation की बोड़ी तो है 2006 में इसको बेसिकली बनाया गया था, और इसका मैन मोटो यह था बनाते टाइम, United Nation Human Rights Council का, कि बाई, जो भी ओल और वर्ड में Human Rights violation होता है, उसको कंट्रोल क्या जासके, इसके साथ ही, जो भी Human Rights के Human Rights होते हैं, उनको एक तरीके से लोगों को फर्मोट क्या जाए, उनको इसके लिए basically, UNHRCA वो काम है, वो करती है, बहुत पर्मोटिंग और प्रोटेक्टिंग और फिमन राइट्स अराउंड ग्लोग, बहुत पूरे विशुए के अंदर, Human Rights को प्रोटेक्ट करती है, और उनको पर्मोट भी करती है, ताकि लोगों को पता भी चले, कि हमारे रा जो कि UN का एक man organ है, उससे basically elect हो किया जाते है हर तीन साल के लिए, मतलब United Nations Human Aid Council के सदस्य है, उनका कार्याकाल तीन साल होता है, वो होता है, तो ये चीज़ हमेदान में रखनी है, कहां से elect होते है, United Nations General Assembly के जो members होते है, उन में से हर तीन साल में elect हो किया जाते है, तो अभी context य जो presence है, उनको दुबारा इसमे elect हो किया गया है, तो उसके बारे में थोड़ा भी देख लेते हैं, तो जो भारत के member elect हो है, वो basically 2011-14 के टाइम पर भी भारत का प्रसन हो elect हो था, वो 2014-17 के वीचे में भी भारत का member है, वो elect हो था, वो 2000 अभी देखा जाए, तो वो elect तरीके से मतलब आगे के जो टाइम प्रेट है, इसमें भी हमारा member है, वो elect है, वो किये गया है, तो ये थोड़ा में धानमी, जो अपी recently voting होई थी, इसमें से देखो, total 18% को elect किया गया था, मतलब 18% की इस बार एक तरीके से selection committee बठाए गी थी, और उनका voting हो हुआ था, secret ballot के election का voting होआ, और उस में से भारत के परसंस है, उनको दुबार है elect है, वो किया गया है, और इसका जो headquarter है, United Nations Human Rights Council का वो जी निवामी है, तो ये चीज़ें में धानमी रखनी है, कि भाई क्या important है, तो मतलब एक तुद्ध को UPCS से पोच सकती है, कि इंडिया के जो परसंस है, वो इसके प से इलेक्ट किया जाते है, वो basically United Nations General Assembly के सदस्यों में से ही elect है, वो किया जाते है, Secret Billet Voting की helps है, तो ये दो-चार facts है, वो हमने आपर देख लिए है, अब एहम बात ही है, कि United Nations Human Rights Council है, वो देखो, address इसके तो सदस्य है, 40 सदस्य है, ये साल में कम से कम तीन मिटिंग आयोजित क होते हैं, तो ये चीज़ हमें धान में रखनी है, कि United Nations Human Rights Council के जो भी decision होते हैं, वो non-binding है, binding नहीं किसी भी country पर, तो ये effect हमें धान में रखते हुए आगे चलना है, अब हम देखते है, next article को लेके, next article है, वो IISDI report के वारे में, मतलब कि United Nations International Strategy for Disaster Reduction को लेके report है, वो web list की गी है, basically जो report है, उसका नाम है, economic losses, 40 and disaster, 1998 to 2017, अब है क्या है इस report में, वो देखने है, देखो ये जो report है, ये climate related disaster को, शो है, वो करती है, और इस report में basically है, शो किया गया है, कि India के अंदर जो भी climate change हुआ है, इसके जो भी disaster आये है, उसकी है, उसकी है, उसकी है, उसकी है, उसकी है कि last 20 सालों में हम बात करें, 1998 से लेके 2017 के इंडिया को लगभग 79.5 billion dollar का loss है, वो हुआ है, क्योंकि एक तरिक्सी disaster है, natural हो से, वो climate किसी भी type को, इंडिजास्टर की बात basically हापी की जा रही है, जिसे global warming है, आप इसमें include कर सकते हो, कही बार सुखा आता है, उन सारे points को basically हापी include है, वो क्या गए, तो एक तो मैं report का title ध्यान में रखना है, कि report है कुँन सी, अब धुको United Nations, जो International Strategy for Disaster Reduction है, इसका office है, जिसका नाम है UN Office for Disaster Risk Reduction, इसके दौरा basically report है, वो publish की गई है, तो UN का office ध्यान में रखना है, विसी से simple सा ही है, क्योंकि disaster से related है, तो आप easily guess कर सकते हो, बट तो रिपोर्ट धाना है, वो इंडिया का क्या हलात है, वो तो रहा पर बताया गया है, अब देखते है, next article, next जो article आया है, वो है, commitment to reduce inequality index, देखो commitment to reduce inequality index है, वो basically publish क्या गया है, Oxfam and development financial international के द्वारा, तो ये हमें धान में रखना है, तो पहले तो हम जान लेते हैं, कि Oxfam क्या है, फिर हम जाते हैं कि development financial incidence क्या है, देखो Oxfam है, वो एक non-governmental organization है, हम लेए एक NGO है, जिसको basically 1942 में इंग्लेंड में बनाएगा था, तो इसका headquarter इंग्लेंड में है, तो ये चीज़ हमें धान में रखनी है, कि Oxfam है एक NGO है, ये चीज़ हमें धान में रखनी है, उपेस ये सारे काम इसके दोरा किया हो किया जाते हैं बलाई के लिए, अब हम बात करें, development financial international की, तो यह एक not for profit economic research group है, जिसमें कापी सारे चोचोचोटे ग्रूप से हो मिले हैं, मिलें चोचोटे एक त्रिशा बोल सकते हो, कि चोचोटे parts से इसके, उनके मिलाके basically एक group है, वो बना ये जो development financial international है, ये basically economic issues है, उनके उपर focus करता है, कि भाई किस country में economic issues कैसे चल रहे हैं, किस तरह की से उनके नहीं पटना है, उन सारे काम पर basically इसके दोरा focus है, वो किया जाता है, तो अभी recently इन दोनों ही institute ने basically एक report है, एक index है, वो बबलीश का जिसका नाम है, commitment to reduce inequality index, इसमें देखो इस चीज़ पर focus किया गया, कि भाई ऐसमाता में लब inequality है, उसको कम करने के लिए कौन सी country ने किस level पर काम किया है, और उसका क्या result देखने को मिला है, तो इस index के अधार पर इंडिया को ranking है, वो बहुत ही गटिया दी गी है, इंडिया की ranking है, वो 157 country में से 147 नमर पर इंडिया को रखा गया है, अब बात करें, ब्रिक्स कंट्रीज की, तो ब्रिक्स कंट्रीज के अंदर भी इंडिया की ranking बहुत खराब ही रखी गया है, ब्राजिल की ranking है, वो 39, बात करें, रस्या की ranking है, वो 50, और चाइना की ranking है, वो यहाँ पर दी गया है, 81, और साउथ जो कंप्रीज हैं जिनने साहर के नाम जाते हैं उनमें इंडिया चठे नमर पर हैं मतलब इंडिया से देखा जातों रेंकिंग बहुत ही खराब रखी गी है क्योंकि इंडिया ने रंक से काम नहीं किया है कि यहां पर इधान रखना है कि कमिट्मेंट तू रिडूस एन जिसने जो कि economic issues पर focus है वो करता है जैसे कि labor reform phone secretary में किस तरिके के हो रहे हैं इन पर basically focus किया गया इसके साथ देखा गया है अब टेक्स रिफोर्म के आधार पर एसे मानता हो कैसे दूर किया जा रहा है गरीब के ओपर कम टेक्स होना सी है मेर के ओपर चादा टेक्स होना सी है पहले तो हमें समझते हैं कि bio electronic medicine सब होती है देखो bio electronic medicine है वो एक तरिके आप समय में बताओ कि bio degredable एक wireless device सा होता है जिसमें medicine सी होती है basically तो यह क्या करता है हमारी bodyguard से कोई भी पार्ट अगरा लगए और वहां पर जो नर्स लगए यह पर जो सेल लगए वो खतम होने लगए तो particular उसी area में इसको inject किया जाता है इस device को और यह particular उसी area में काम करता है और वहां पर जो भी issues है उनको दूर करता है और फिर धिर देख जब इसका काम खतम हो जाता है तो अपना body के अंदर ही खतम हो जाता है गहीं इसको वापस से surgery करके बाहर निकालने के ज़रुत है वो नहीं होती है तो यह basically इस तरह की medicine है तो यह पहली medicine दो वह जूसर किया गई है तो यह में धान में रखना है कि एक तरह का device ही होता है जो कि bio degradable होता है और wireless होता है obviously अभी काम कैसे करता है तो काम है सकता है कि जो भी device है उसको क्या करेंगी हमारी body किसी part में inject कर जाता है पहले यह अदर कुछ है electricity होती है तो उसकी help से क्या करेगा यह pulse को generate करके और वहाँ पर जो nervous system की cells वगरा है उनको resonate करने में help करेगा मलब उनकी cells वगरा है यह पर जो nervous है उसको एक तरीके से growth करने के लिए growth improve करने के लिए basically focus है वो करेगा तो इससे हमारी muscle strength है वो भी बढ़ेगी औ वो जो particular issues है उसको भी निपटा जा सकता है benefit क्या होगा कि particular point को focus करेगा मतलब body के जिसे पैर में लगे तो पैर को focus करेगा टांग पर हाथ पर लगे है तो हाथ पर focus करेगा बात करेंगा रंग उठे पर लगे तो उसी और पर focus करने वाला है तो उससे क्या होगा result काफी अच्छे देखने को मिलेंगे और quality भी medicines की बहुत अच्छी है वो रहेगी तो यह दाना करेंगे bio electronic medicines है वो होती क्या है नेक्स्ट वो आर्टिकल हम बात करेंगे भी वो है इंटरनेशनल स्वरी नेशनल काउंसल फॉर वोकेशनल ट्रेनिंग और नेशनल इस्किल डेवलप्मेंट एजिंसी को लगे है तो कंटेक्स्ट अभी आया है कि union cabinet है उसने इन दोनों ही इंस्टूट को या दोनों ही एज इसकिल की ही नहीं है और इसकिल के बात के तो कहते हैं कि हमारे पास फॉर्ण बगरानी है तो दोनों ही इंस्टूट हैं वो एक दूसरे पर लेपापोती कर रहे थे इसलिए गुशनल ट्रेनिंग और एजुकिशन दोनों के लिए एक ही बोड़ी बना जैते हैं ताकि सारी जिमेदारी उसकी हो और accountability को भी secure है वो कह जा सके तो government ने अभी जो NCVT है जिसको हम बोला कि National Council for Vocational Training इसे और NCVET यहनी कि National Skill Development Agency इनको मिला के basically एक ही बोड़ी बनाई है जिसका नाम है NCVET तो NCVET का मतलब है National Council for Vocational Education and Training मतलब इसमें एक तरिके से ट्रेनिंग भी दी जाएगी औ और education है वो भी दी जाएगी दोनों को focus है वो क्या जाएगा तो देखो benefit एक तो इसका यह होगा कि मिला कि एक बोड़ी बनने का सबसे चाफायदा क्या हो जाएगा कि एक तो accountability हो जाएगी transparency भी रगी क्योंकि अब सारा का सारा जो काम होगा vocational training का और vocational education का वो काम क्या जाए है इस तकी guidelines होगे regulation होगे यह सारे काम NCVET के द्वारा ही किये जाएंगे अब देखो एहम बात हम करें कि सारी power अगर एक ही जगा जाएंगी तो क्या quality को ensure कर जा सकता है और account salary ठहरा जा सकता है कि भाई यह काम आपका था और आपने क्यों नहीं किया और एहम बात कि हमारे दे नहीं कि जा रहे हैं तो अभी क्या होगा government कर गान कर लिये कि sector skill जो skill council है उनके दोर पर basicly काम किया चाहिए क्यों सेक्टर skill जो council है यह क्या करती है देको sector skill council होती है इसमें क्या होती है जो भी industries होती है हमारे इसमें मेनेर उनके representative होते है मतलब उनके representative इसमें आते हैं और वो देखो बताते हैं कि भई हमें ऐसे से टेलेंट के जुरूत है आप इस इस तरह के एजुशले बस लेकर आईए और ये चीजे हमारी इंडिस्ट्री के ओड़े आज की जमाने की डिमांड है तो उसके मुताबिक आप स्किल और अच्छा काम देखने को मिल सके तो इसी के बैसे है उसके मुताबिक और इसकी लेखो दी जाएंगे तो यह कोषक्ष 5 6加श क showing जल्दी से यवाज कर लेते हो सबसे पहले में United Nation Human Rights Council के बारे में जाना जो कि UN की बोड़ी है दिसे 2006 में बेसिकली बनाय गया था इसके साथ ही हमने UN ISDR रिपोर्ट के बारे में जाना कि अभी रिसेंटली जो climate change की वज़ए से जो भी disaster है उसकी वज़ए से इंडिया को लगबग देखा जै तो लाश्ट 20 सालों में 80 बिलियन डॉलर का नुकसान है वो हुआ है इसके साथ ही हमने जाना कि commitment to reduce inequality index है वो publish किया गया है Oxfam and Development Financial International Institute के दौरा इसमें इंडिया की रेंकिंग बहुत ही खराब रही है इसके साथ ही हमने जाना कि bio electronic medicines है वो पहली medicines त्यार की गी है जो कि particular body के पार्ट को ठीक है वो करने में काफी helpful है वो रहेगी इसके साथ ही हमने जाना कि government ने दो institute को मिला के National Council for Vocation, Education and Training Institute बनाया है जिसका main motto यह है कि education और training दोनों को इन से हो रहे है वो क्या जासके तो यह तो थी आजगे मारे discussion फिल्दाल की discussion में इतना ही है Thank you, thank you very much for discussion